हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं TATA POWER के स्टॉक के बारे में। TATA POWER में दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आज एक तेज़ी होती हुई देखने को मिली है। आ, कह सकते हैं कि देखिए बीच बीच में स्टॉक में काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहे थे, बट स्टॉक में एक 245 के आसपास का रेजिस्टेंस फेस हो रहा है। लेकिन मुझे लग रहा है कि एक बड़ी तेज़ी कि यहाँ पे फिर संकेत मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड हाल ही में अगर आप देखेंगे तो पावर स्टॉक्स में बढ़िया तेज़ी भी हुई है और बट TATA POWER का स्टॉक एक लेवल के आसपास कंसोलिडेट कर रहा है। जब से अगर आप देखेंगे दो सौ तीस रुपये के लेवल को क्रॉस किया है, तब से 240, 250, 260 के लेवल्स को टच करने की कोशिश कर रहा है, बट क्रॉस नहीं हो पा रहा है। बट कुछ खबरें निकल के आई है, कुछ लेवल्स है जिसके ऊपर बात करेंगे और क्या कल टू फिफ्टी रुपीज़ का लेवल आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है, इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप जरूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स देखिए TATA POWER में अगर आप देखेंगे तो आज दो रुपये के आसपास की बढ़ोतरी होती हुई देखने को मिली है। ये एक आ, कह सकते हैं कि तेज़ी बनने की पूरी कोशिश करी, बट स्टॉक फिर देखिए नीचे आ गया। जैसे मैंने कहा कि दो सौ पैंतालीस, two four four point nine zero का लेवल टच हुआ, लेकिन 245 नहीं हुआ। वो एक रेजिस्टेंस के तौर पे काम करता हुआ देखने को मिल रहा है। मुझे लगता है कि देखिए स्टॉक कोशिश कर रहा है ब्रेक करने की और करने वाला भी है, बस ये आप मान के चलिए। लास्ट पाँच दिनों में सिर्फ कंसोलिडेशन देखने को मिला है, सिर्फ 1.52% की तेज़ी है, बट लास्ट वन मंथ में स्टॉक ऑलमोस्ट 7% बढ़ा है। और कह सकते हैं कि देखिए जो तेज़ी आई है उसमें हाईएस्ट क्लोजिंग हमको देखने को मिली है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि जो स्टॉक है लास्ट छः महीने के अंदर काफ़ी बढ़िया करता हुआ देखने को मिला है। इसके अंदर कह सकते हैं कोई डाउट नहीं है, 50% के ऑलमोस्ट रिटर्न कमा के दिए हैं। लेकिन हाँ, लास्ट एक महीने में या फिर कहूँ लास्ट तीन मंथ में स्टॉक में काफ़ी आपको उतार चढ़ाव देखने को मिला है। इसलिए अब मुझे लगता है कि देखिए स्टॉक जो है वो पूरा कोशिश करने के लिए जो मैं कह रहा था कि तैयार हो रहा है, वो अब तैयारी पूरी हो चुकी है और स्टॉक में ब्रेकआउट आएगा। कैसा आएगा वो आपको आगे बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं आज कितनी वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। तो दोस्तों देखिए TATA POWER में आज बात करते हैं सबसे पहले वॉल्यूम्स के बारे में। तो वॉल्यूम जो आती हुई देखने को मिली है आज तगड़ी है, दो करोड़ अट्ठाईस लाख के आसपास की। 89,000 ऑर्डर्स अगर अभी अभी भी आप देखेंगे तो वो बाइंग साइड है। अच्छी बात क्या है, बाइंग साइड है, यानी लोग देखिए बाइंग करने के लिए उत्सुक है और वो भी 89,000 बड़ी क्वांटिटी है, ये बात डेफिनेटली याद रखिएगा। अब डिलीवरी के बारे में बात करता हूँ तो डिलीवरी अगर आप देखेंगे तो स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है क्लोज टू 21.5%। ये भी देखिए डिलीवरी बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पर आपको देखना होगा कि दो से तीन चीज़ें। सबसे पहली बात तो देखिए स्टॉक में अगर आप देखेंगे लगातार एक लेवल के आसपास कंसोलिडेशन हुआ तो वॉल्यूम उतनी नहीं आ रही थी, लेकिन आज वॉल्यूम ठीक आई है। दूसरी बात यह कि देखिए डिलीवरी हर बार अगर आप देखेंगे तो टाटा में ठीक आ रही है, 21% भी आज जो आती हुई देखने को मिली वो नॉर्मल है। तो ऐसे कोई घबराने वाली बात अभी भी मुझे नजर नहीं आ रही है, लेकिन जो खबरें निकल के आ रही है वो कुछ पॉजिटिवनेस डेफिनेटली बताती हुई देखने को मिल रही है। सबसे पहली खबर के ऊपर दोस्तों नजर, नजर डालते हैं।
तो देखिए सबसे पहली खबर जो निकल के आई है वो TATA POWER सोशल अल्फा ने अनाउंस किया है कि वो नेट जीरो इंडस्ट्री एक्सेलरेटर पे जाएंगे क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन के लिए। और दोस्तों जो प्रोग्राम है वो lab to market process of innovative climatic break breakthroughs अगर आप देखेंगे करता हुआ देखने को मिलेगा। खबर निकल के आई थी और काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी। क्यों? अगर आप लगातार देखेंगे तो एक जो कंपनीज है वो फोकस कर रही है कि किस प्रकार से यहाँ पे नया इनोवेशन किया जाए, एक नया वेंचर डेवलप किया जाए ताकि जो कंपनीज है वो एडवांस हो सके। और इसी के बीच अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो कंपनीज के टारगेट्स है सारी अगर आप देखेंगे पावर कंपनीज के कि नेट जीरो कार्बन होता हुआ हमको देखने को मिलना है बहुत जल्द से जल्द। और अब इसी के लिए दोस्तों यहाँ पे TATA POWER ने एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया है और उन्होंने देखिए कह सकते हैं कि एक पार्टनरशिप करी है सोशल अल्फा के साथ। इसमें होगा क्या, ये नेट जीरो इंडस्ट्री एक्सेलरेटर पे फोकस करेंगे ताकि क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन हो और इंडस्ट्रियल डीकार्बनाइजेशन जो कंट्रीब्यूट करता है उसको बिल्कुल यहाँ पर कम करना है, ख़त्म करना है। इसके ऊपर दोस्तों यहाँ पे दोनों कंपनीज का टारगेट होने वाला है। नेट जीरो इंडस्ट्री एक्सेलरेटर देखिए प्रायोरिटाइज क्या करेगा, सबसे पहली बात तो ये जो कार्बन फुटप्रिंट फुटप्रिंट्स होते हैं, इंपॉर्टेंट क्या है कार्बन मतलब देखिए जो लगातार अगर आप देखेंगे सीओ आता हुआ देखने को मिल रहा है हमारे पूरे एटमॉस्फेयर में, उसको कम करना है, उसको देखिए हटा देना है, डीकार्बोनाइजेशन करना है, कार्बन कैप्चर करना है, स्टोरेज उसको हटा के करना है, एंड प्लस यहाँ पे सबसे ज़्यादा ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी को देखिए प्रमोट करना है। इसी के ऊपर सारी कंपनीज काम कर रही है। एंड हमको पता ही है कि देखिए TATA POWER कितना ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है, सोलार पावर प्लांट्स लगाता हुआ देखने को मिलता है, कोई जगह विंड पावर प्लांट्स लगा रहा है। सबसे पहली बात क्या है कि ईवी के अंदर सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर कह सकते हैं कि वो आपको TATA POWER रहता हुआ देखने को मिल रहा है, जो चार्जिंग स्टेशन लगा रहा है। तो हर जगह अगर आप देखेंगे तो TATA POWER कॉन्ट्रीब्यूशन बढ़िया करता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड I think ये सबसे बढ़िया बात क्या है कि देखिए आने वाले दिनों के अंदर अगर आप देखेंगे तो इसका रिफ्लेक्शन साफ साफ देखने को मिलेगा कंपनी की फंडामेंटल्स के ऊपर। बहुत चेंज आने वाला है, आप ये समझ के चलिए, because जो आने वाले साल है वो हमारे लिए अच्छे होने वाले हैं। क्यों? Because देखिए सब कंपनीज फोकस कर रही है, प्लस जिस कंपनी का सबसे ज़्यादा फोकस है वो आगे चल के उतना ही ग्रोथ करती हुई देखने को मिलेगी। तो ये बात है जिसके ऊपर आपको ध्यान रखना है। एक और जो खबर निकल के आई है दोस्तों, जो एक और खबर निकल के आई है वो है TATA POWER और रुस्तमजी ग्रुप की। उन्होंने टाई अप किया है ईवी चार्जिंग इंफ्रा के लिए। जो खबर थी वो बेसिकली कल निकल के आ गई थी, लेकिन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जिसके ऊपर देखिए ध्यान देना चाहिए, because यहाँ पे होता हुआ क्या देखने को मिलेगा, कम, दोनों कंपनी ने एक स्टेटमेंट जारी किया है। इसके मुताबिक क्या होगा कि TATA POWER क्या है कि रुस्तमजी ग्रुप के अंदर अगर आप देखेंगे तो ईवी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लगाता हुआ देखने को मिलेगा उनके कमर्शियल और रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स के अंदर, जो मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन में आपको लगता हुआ देखने को मिलेगा। और याद रखिएगा ये सब इंपॉर्टेंट क्यों है, अगर लगातार अगर आप देखेंगे तो चार्जिंग स्टेशंस अब हर एक जो भी देखिए डेवलपमेंट होता हुआ देखने को मिलता है रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स के अंदर, वहाँ पर हर कंपनीज चाहती है, हर ग्रुप चाहता है बेसिकली कि उनके यहाँ पे ईवी चार्जिंग स्टेशंस लगे। और ये अगर आप देखेंगे पहला इनका साथ किसी के साथ देखिए उन्होंने कोलैबोरेशन नहीं किया है, बहुत सारे ग्रुप पहले भी है जहाँ पे रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स के अंदर इनकी तरफ से ईवी चार्जिंग स्टेशंस लगाए गए। और इसका इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंस यही है कि देखिए लगातार अगर आप देखेंगे तो ऐसे अगर लगाती हुई देखने को मिलती है तो ऐसा है कि उसको लगातार आपको चेंज भी करता हुआ देखने को मिलेगा। उसका देखिए कह सकते हैं कि अगर कुछ खराबी होती है तो वो सब। तो TATA POWER बेसिकली अपना बिजनेस जिस प्रकार से ग्रो कर रहा है, जिस प्रकार से इसके पास ऑर्डर्स आते हुए देखने को मिल रहे हैं, जिस प्रकार से कोलैबोरेशन होते हुए देखने को मिल रहे हैं, प्लस नेट जीरो कार्बन के ऊपर फोकस कर रहा है, I think TATA POWER बिल्कुल एक राइट डायरेक्शन में है। बस इस बार वेट है क्यू फोर के नंबर्स का। क्यू फोर के नंबर्स मुझे लगता है कि बेहद शानदार रहते हुए देखने को मिलेंगे एंड आपको फोकस करना है कि अच्छी चीज़ें अब TATA POWER के साथ बिल्कुल होती हुई देखने को मिल रही है। And as an investor last one year में तो एक मैसिव रिटर्न कमा के दिए ही दिए, लेकिन लगता है कि आने वाले तीन से पाँच साल आपको ये सोचना चाहिए कि क्या कंपनी के अंदर जो चीज़ें हैं वो चेंज हो रही है, तो बिल्कुल हाँ हो रही है, तो क्या तीन से पाँच साल तक मैं होल्ड कर सकता हूँ स्टॉक को। अगर आप देखिए तीन से पाँच साल तक होल्ड करते हैं, मेरा, मेरा ये मानना है, डेफिनेटली देखिए मैं गलत भी हो सकता हूँ, बट मुझे लगता है कि TATA POWER बहुत बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा लॉन्गर टर्म के अंदर एंड वो जो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट दिखता है वो साफ-साफ आंखों के सामने नजर आ रहा है, तो इसको कोई झुटला भी नहीं सकता। ये बात अब डेफिनेटली आप सब समझ रहे होंगे। अब बात करते हैं दोस्तों कल के टारगेट्स के बारे में। सो फ्रेंड्स, TATA POWER का आज का चार्ट है। अगर आप देखेंगे तो स्टॉक के अंदर एक तगड़ा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ग्रीन कैंडल फॉर्म होता हुआ देखने को मिला, लेकिन उसके बाद तेज़ी से नीचे आया है। एंड जिस प्रकार से अगर आप देखेंगे तेज़ी से नीचे आता हुआ देखने को मिला है। स्टॉक ने सबसे बढ़िया बात किया कि देखिए 240 के बिलो क्लोजिंग नहीं दिया है, ये अच्छी बात है। बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि देखिए ये कितना बड़ा रेजिस्टेंस फेस करा है 245 के आसपास। ये लेवल को देखिए क्रॉस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज लास्ट फाइव डेज में हुआ क्या है, लास्ट फाइव डेज में ये आपको देखने को मिलेगा साफ साफ कि स्टॉक ने बार बार इस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया है। अगर यहाँ पे साफ साफ आपको देखने को मिल रहा होगा कि देखिए एक बार इधर किया है, एक बार इधर किया है, और उससे पहले भी अगर आप देखेंगे तो ये जोन बहुत कंजेशन जोन है, बहुत ज़्यादा देखिए कॉन्ट्रैक्ट कर देता है इन सारे इस स्टॉक को और इस लेवल को क्रॉस नहीं करने देता है। लेकिन लास्ट अगर आप सिक्स मंथ्स में देखेंगे तो स्टॉक ने इस लेवल को क्रॉस किया है, लेकिन ज़्यादा देर टिक नहीं पाया है। तो इस लेवल का अपना एक इंपॉर्टेंस है। इसके बाद ब्रेकआउट ज़रूर आता हुआ देखने को मिलता है, लेकिन वो 255 तक ही जाता है, उसको फॉल्स ब्रेकआउट कहते हैं। तो ये जो ब्रेकआउट है हमको देखना होगा कि कहाँ तक आता हुआ देखने को मिलता है। ये जो पूरा जोन क्रिएट हो रहा है, आई थिंक इसका एक अपना बहुत इंपॉर्टेंस है, बिकॉज अगर इस लेवल को आने वाले दिनों में क्रॉस कर देता है तो आप मान के चलिए कि स्टॉक के अंदर जो ये लेवल्स बने थे इसको फिर नेक्स्ट क्रॉस करने की तरफ आपको स्टॉक बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, यानी दो सौ पचहत्तर रुपये तक जाता हुआ देखने को मिल सकता है अगर ये लेवल्स क्रॉस होते हैं। और अगर अभी आप देखेंगे तो ब्रोकरेजेस ने काफ़ी नए टारगेट्स भी दिए हैं टू नाइन्टी फाइव रुपीज़ तक के। तो ये मान के चलना है कि मुझे लगता है कि ब्रेकआउट जो है वो बिल्कुल आ, पास में है। जस्ट इस बार देखिए मार्केट के अंदर कोई सेंटिमेंट फॉल आउट नहीं होना चाहिए, सेंटिमेंट खराब नहीं होना चाहिए। वो होता है तो फिर वापस से देखिए स्टॉक आपको यहाँ पे गिरता हुआ देखने को मिलेगा, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। फोकस क्या करना है कि थोड़ा सा पेशेंस रखना है। आप जब तक देखिए पेशेंस नहीं रख पाएंगे तो यहाँ पर कमाई नहीं कर पाएंगे, तो इस बात का नोटिस रखिएगा। कल के लिए जो मेरे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है स्टॉक में 245 का लेवल होगा सबसे इंपॉर्टेंट। अगर उसको एक बार क्रॉस कर देता है तो आई थिंक ये तेज़ी आपको ज़रूर होती हुई देखने को मिल सकती है।
बिल्कुल वेट करना है, होल्ड करना है। कल का जो मेरा टारगेट होगा पहला वो 245 का होगा, उसके बाद के देखिए फर्दर टारगेट्स टू फिफ्टी रुपीज़ तक के हमको देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो देखिए वीडियो आपको बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.